मिस्टर एक्स की तरफ से आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मित्रों, कल आपसे वार्ता नहीं हो पाई, लेकिन आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ काफ़ी गंभीर विषयों को लेकर। एक तो पहली बात यह है कि जैसे आपने आप सभी लोगों ने देखा, कट ऑफ जो है उनहत्तर हज़ार भर्ती में लगा दी गई है। जैसा कि पहले से ही एक्सपेक्टेड था, ये चीज़ पहले से ही आपको बता भी दी गई थी कि कट ऑफ लगने के पूरे पूरे चांसेस हैं और कट ऑफ लग गई। लेकिन दोस्तों, मेरे हिसाब से कट ऑफ थोड़ा हाई लगी है। कट ऑफ लगी, ये गलत हुआ या सही हुआ, इस चक्कर में मैं नहीं पढ़ना चाहूँगा। ये सबको पता है कि सही तो नहीं हुआ किसी भी तरीके से। अगर आप बाद में किसी को बताएं कि कितने नंबर पे पास होंगे और ये सब चीज़ें हों कि आप पहले बताएं सौ मीटर दौड़ना है नहीं या कितने मीटर दौड़ना है, बाद में जाके स्टैंडर्ड्स अगर डिसाइड करें तो ये तो गलत तो है ही, इसको इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन ये तो एक्सपेक्टेड था पहले से ही कि कट ऑफ तो लगेगा। मेरे हिसाब से थोड़ा पाँच परसेंट हाई लगा है, पचपन या साठ के आसपास होता तो शायद रीज़नेबल होता। लेकिन फिर भी मित्रों, मैं एक चीज़ आपको कह देना चाहता हूँ, जहाँ तक मेरी समझ कहती है इस भर्ती में कुछ सीटें ज़रूर खाली जाएंगी, ठीक है। दूसरी बात यह है, जितने लोग हैं उन लोगों के सामने दो तीन सिचुएशंस निकल कर आ रही हैं। पहली बात तो ये है, जो लोग हताश हैं, जिन लोगों का नहीं हो रहा है इस कट ऑफ में, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। एक तो परेशान बिल्कुल ना हो। दूसरी बात यह है कि देखो, ऐसे आप पहले लोग नहीं हैं जिनके सामने विकट समस्याएं आकर खड़ी हुई हैं। मैंने पहले ही बताया था उनहत्तर हज़ार से उम्मीद ना रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। आपने उम्मीद लगाई, ये आपकी गलती है, ठीक है। लेकिन कोई बात नहीं मित्रों, अच्छा बुरा समय सभी का आता है। आप लोग ऐसे अकेले नहीं हैं। आप, आप मुझे एक बात बताइए, अब मैंने कुछ लोगों की सुसाइड्स की भी खबरें सुनी, लेकिन बहुत दुख होता है। लेकिन मित्रों एक बात बताइए, आप क्या ऐसे अकेले लोग हैं जो जिनको इतना दुख है? आपसे या ज़्यादा दुखी इस दुनिया में कोई है ही नहीं, या किसी ने कभी दुख देखा ही नहीं, या जिसने दुख देखा उसके ज़िंदगी में कभी सुख आया ही नहीं। मित्रों, ये सब समय का पहिया है, चलता रहता है। समय है आपका ख़राब है, चलो कुछ लोगों का तो अच्छा हुआ है ना। एक बात मुझे बताओ, आपके साथ के तीस तैंतीस के कुछ साथियों को तो शायद क्वालिफाई किए हैं, कुछ अच्छे नंबरों से भी क्वालिफाई किए हैं, तो उनका समय तो बदला है। तो ऐसा तो है नहीं कि समय नहीं बदल सकता, समय आपका भी बदलेगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। और रही बात अड़सठ हज़ार पाँच सौ की, तो इसकी भी सीटें पक्की रूप से आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। सत्ताईस हज़ार सीटें आपको मिलनी है, ये मैं आपको तय करके बता देता हूँ, इन्हें कोई ले लेके नहीं जा सकता। अब बात आते हैं मुद्दे पर, जिन लोगों जो क्वालिफाई किए हैं उनकी, उन लोगों के में एक अच्छी बात मुझे देखने को ये मिली कि उन लोगों के अंदर वो संवेदना है उन लोगों के लिए जो नहीं क्वालिफाई कर पाए। और ये इसलिए है क्योंकि उन लोगों ने साथ में संघर्ष किया है आप लोगों के, और साथ में देखा है, दुख सहा है, इसीलिए उन लोगों को इस चीज़ का एहसास है।
एक बात और मित्रों, मैं चाहे उनहत्तर हज़ार में नए लोग भर्ती हुए हों, चाहे वो बीएड वाले हों, चाहे शिक्षा मित्र हों, जो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में प्रतिभाग नहीं किए थे, तो उन लोगों से मैं एक एक विशेष रूप से, और जो लोग क्वालिफाई कर रहे हैं उन लोगों से भी, भले ही उन्होंने अड़सठ हज़ार पाँच सौ में हिस्सा भी लिया हो, सभी लोगों से मैं एक बात कह देना चाहता हूँ कि मित्रों, जितना आप कोशिश करेंगे अड़सठ हज़ार पाँच सौ वैकेंसी पहले, उतना ही हितकारी होगा। क्योंकि मैं आपको ये बता दूँ, जितने लोग अड़सठ हज़ार पाँच सौ में प्रतिभाग किए थे और चालीस पैंतालीस कट ऑफ क्वालिफाई नहीं कर पाए, उसमें से लगभग पंद्रह हज़ार लोग इस कट ऑफ को क्वालिफाई करेंगे। अगर वो पंद्रह हज़ार लोग उधर शिफ्ट हो जाते हैं उस तीस तैंतीस में, तो मित्रों आपकी पंद्रह हज़ार सीटें बचेंगी कि नहीं बचेंगी। दूसरी चीज़ ये है कि आपके लिए वैकेंसीज़ की संख्या बढ़ जाएगी और दूसरी उसमें भी कट ऑफ डाउन होने के चांसेस फिर से बढ़ जाएँगे। तो मैं आप लोग सभी लोगों से ये उम्मीद करूँगा कि आप चाहे बीएड हो चाहे बीटीसी हो, साथ में मिलकर लड़िए। पहले आप लोग कह रहे थे कट ऑफ नहीं है तो समस्या, कट ऑफ हो गई तो समस्या, खैर कट ऑफ हाई है, मैं मानता हूँ इस बात को। ठीक है मित्रों, तो आप परेशान ना हो बिल्कुल भी। समय थोड़ा ख़राब चल रहा है, कोई बात नहीं, दिक्कत कुछ नहीं है। बादल देखो गरजेंगे, बरसेंगे और फिर से उतर जाएँगे। थोड़ा समय ख़राब है, आपका अच्छा समय भी आएगा, इस बात की मुझे पूरी उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है। ठीक है, तो अभी थोड़ी सी दूर और बची है सबका। इसमें मैं बता दूं आपकी वैकेंसीज में इसमें पूरी सत्तर हज़ार उनहत्तर हज़ार सीट नहीं भरी जाएंगी, आप देख लीजिएगा, और फिर से कट ऑफ डाउन होगी। तो मेरी राय ये है कि सब लोग मिलकर लड़ें अड़सठ हज़ार पाँच सौ वाले लड़ाई के लिए। अड़सठ हज़ार पाँच सौ अगर पहले क्लियर होती है तो आप सभी लोगों का बेनिफिट है। ठीक है, तो इसी के साथ बाकी सारे ऑप्शंस आपके सामने खुले हुए हैं, आपको क्या करना है, आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं, लेकिन जो मुझे लगता है वो ही मैं आपको बोल रहा हूँ। अब इसमें आप मेरी अच्छी बात अच्छा लगे बुरा लगे वो आपके विवेक पर निर्भर करता है। कुछ मित्र हमारे बोल रहे थे कि आप कमेंट नहीं करते हैं। दोस्तों, आपके पोस्ट पर जितने कमेंट किए जाते हैं इधर उधर किसी भी आईडी से होते हैं, मैक्सिमम कमेंट्स ऑथेंटिक होते हैं, वो मेरे द्वारा ही किए जाते हैं। ठीक है, मैं मेरे द्वारा किसी बंदे से कहलवा दूँ मैं जो भी कुछ है, लेकिन आपको जिस मुझे लगता है जिस चीज़ का जिसका रिप्लाई दिया जाना चाहिए उसका रिप्लाई दिया जाता है, जिनका रिप्लाई नहीं लगता उचित उसका मैं रिप्लाई नहीं करवाता है, नहीं दिलवाता। ठीक है, तो इसी के साथ आपसे ज़्यादा बार वार्ता ना करते हुए मैं आपको ये उम्मीद दिलाता हूँ कि जब तक हम लोग हैं आपके अड़सठ हज़ार पाँच सौ जिंदा है, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी हमारा बढ़ चढ़ कर साथ जैसे देते रहे थे ऐसे ही देते रहेंगे। आपके पास में अभी थोड़ा समय है, अब मुझे लगता है समय देंगे भी हमारी इस लड़ाई के लिए जो हमने शुरू की थी एक साथ, और एक साथ ही हम इसको अंतिम पड़ाव तक पहुंचा कर रहेंगे। इसी के साथ ज़्यादा वार्ता ना करते हुए, काफ़ी लंबा बोल जाता हूँ कभी-कभी, लेकिन अभी सोचता हूँ समय की बाध्यता के साथ में मैं बोला करूँ, आपके साथ में बातें किया करूँ, लेकिन भावनाओं में बहकर कभी-कभी भूल जाता हूँ तो आप लोगों का ज़्यादा समय ले लेता हूँ। लेकिन फिर भी लोगों से उम्मीद है, पूरा विश्वास है, कितनी भी होंगी एक लाख सैंतीस हज़ार की एक लाख सैंतीस हज़ार सीटें लेंगे। ठीक है, और अच्छे से लेंगे, पहले अड़सठ हज़ार पाँच सौ लेंगे, उसके बाद दूसरी भी लेंगे। आप हमसे जुड़े रहिए, हमारे साथ लगे रहिए, हमारा साथ देते रहिए। इसी की कामना के साथ ईश्वर से कामना करता हूँ कि सभी लोगों का भला हो और जिन लोगों ने मेहनत की है उनको उसका फल मिले, और ये इसके लिए हम पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं। धन्यवाद।